नमस्कार, वंदे मातरम। ये वीडियो मैंने स्पेशली गधा प्रसाद rahul gandhi के लिए बनाया है, जो खुद अपना जीवन अपनी माँ के घोटाले और बहन की निकम्मेबाजी पर जीते हैं। मतलब उनकी खुद की तो कोई औकात है नहीं। पता नहीं अभी ट्विटर पे जितने भी लोग हैं उनको पता होगा कि कांग्रेसियों ने उस गधे के कहने पर एक ट्रेंड चलाया है कि जब तक rahul gandhi पीएम नहीं बनेंगे तब तक हम नहीं मरेंगे। मतलब वो टुच्चे साले अमर रहना चाहते हैं, आप समझ रहे हैं। तो मैं पहले ये बोलना चाहती हूँ कांग्रेस के गधों से कि अगर rahul gandhi एक ही सांस में दस बार विश्वेश्वरैया बोलना अगर सीख जाता है तो शायद मैं एक चांस ले सकती हूँ, उनको फॉर्म भरने के लिए दे सकते हैं पीएम लेवल का, अदरवाइज तो उस गधे की वो औकात ही नहीं है। दूसरा कि अभी कांग्रेस इस तरीके से बिहेव कर रही है जैसे सत्तर सालों से वो लोग कोरोना से लड़ते आ रहे हैं, उनके पास बहुत सारे आइडियाज़ हैं और ये वो लोग इस देश को आगे लाने के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं। तो मैं ये बोलना चाहती थी कि तुमको जब जनता ने समय दिया था तब तुम लोगों ने अपने घर भरे हैं निकम्मों, तो अब ये देश की तुम्हें इतनी चिंता है, ये सब चीज़ें तुम मत दिखाओ। जैसे अभी तुम लोगों ने श्रमिकों की राजनीति इतनी चली नहीं तुम्हारी घटिया बहन की, तो अभी कुछ किसी और चीज़ में अब तुम लगे पड़े हो। और रही बात प्रियंका गांधी मतलब पॉलिटिक्स की जो फरदीन खान है मर्दाना मुंह वाली, तो मैं उसको बोलना चाहती हूँ कि तुम भी तुम्हारी दादी जैसी, सिर्फ तुम्हारी नाक नहीं है, तुम्हारी सोच भी तुम्हारी दादी जैसी घटिया ही है कि अपने पति को तो पैर की जूती समझ के ही रखो। इसीलिए तुम अपनी औलाद के पीछे तुम्हारे पति की सरनेम लगाने में तुम्हें शर्म आती है, क्योंकि अंदर से तो तुम्हें भी पता है ना कि वो दो कौड़ी का निकम्मा ज़मीन चोर किसी काम का तो है नहीं, जो खुद अपनी बीवी और बियर बार वाली सासू माँ के दम पर जिंदा है, तो उसकी तो कोई वैल्यू नहीं है। तो फिर रेहान वाड्रा लगाने का तो मतलब नहीं मिलेगा। और अगर सरनेम चेंज हुई तो शायद गुलाम आगे पीछे हो जाए, क्योंकि गुलाम तो गधे हैं, गांधी सरनेम देखेंगे और दौड़ेंगे। तो इसलिए प्रियंका गांधी को जैसे उसकी नानी को शर्म आती थी अपने पति का इंट्रोडक्शन देने में, वैसे ही इसको भी शर्म आती है। तो अभी नया मार्केट में कुल देवता आ रहा है गुलामों का, रेहान राजीव गांधी। I think उसके लिए एक अच्छा एक लाइन लगाना चाहिए, उसको बताना चाहिए कि जिसका नाम तू पीछे लगा रहा है वो दो कौड़ी का बियर बार में पता नहीं क्या करने गया था इटली में, और उसका खामियाजा आज भी ये देश भुगत रहा है। दूसरा कि तेरा जो नाना है वो नाइनटीन सेवेंटी वन के युद्ध का भगौड़ा था, जिसने गधे ने खुद को ही भारत रत्न दे दिया था। तो इस खानदान के चोर परिवार में तेरा भी स्वागत है। तो कांग्रेस वालों औकात में रहो, तुम अभी नहीं कभी भी सत्ता में अब वापस नहीं आओगे। नमस्कार, वंदे मातरम। मोदी जी के बाद योगी जी, और फिर तुम्हारी बुच्च है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो सपने छोड़ दो rahul gandhi। वंदे।